जो रातों की कोशिशों में गंवा देते हैं, जो रातों की कोशिशों में गंवा देते हैं, वही अपने सपनों की चिंगारी को हवा देते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel alpine classes में। आज दोस्तों हम डिस्कस करने वाले हैं मैथ का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक लेकर हाजिर हैं जो फ्रैक्शन पर डिपेंड होता है। ओके दोस्तों, तो कैसे हम डीओ में लिखेंगे, कैसे एओ में लिखेंगे, it's mean that descending order and ascending order को कैसे क्रिएट करते हैं, छोटा बड़ा और प्लस माइनस सीखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो आज की क्लास सबसे इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि हमारे लिए इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है दोस्तों कि कहीं भी फ्रैक्शन का क्वेश्चन देता है तो हम कैसे सॉल्व करते हैं, आइए स्टार्ट करते हैं, है ना। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास सबसे इंपॉर्टेंट है, क्या रहेगा दोस्तों, फ्रैक्शन। तो फ्रैक्शन के बारे में आप लोगों को तो बताया भी गया था, फ्रैक्शन वास्तव में होता क्या है, जो न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर के फॉर्मेट में लिखते हैं, it is known as the fraction. Okay, तो यहाँ पर एक पॉइंट करना है दोस्तों। पहले बात तो हमको सीखना है, कुछ चीज़ें सीखनी है, जैसे छोटा बड़ा कैसे निकालते हैं। यस, तो मतलब कि greatest number and small number, ये आप देखिए बड़ा और छोटा के बारे में बता दें थोड़ा सा, बड़ा एंड छोटा, यस, इसके बारे में थोड़ा सा बता देते हैं आपको। ग्रेटर नंबर, यस, और greater number and smaller number कैसे दिखाते हैं फ्रैक्शन को, उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले पॉइंट की बात करते हैं। तो जैसे आपको कोई नंबर्स लिख लेते हैं, जैसे लाइक आपका 2/5 है, यस दोस्तों, तो ये आपका न्यूमरेटर होता है, ये आपका डिनोमिनेटर होता है, it's mean that N and D होता है। यस, तो आइए इसको कैसे डिस्कस करेंगे, कैसे बहुत सारे पार्ट दिए होते हैं तो कैसे उसको डिस्क्राइब करते हैं। पहले छोटा बड़ा सीखेंगे, फिर उसको ऑर्डर में चेंज करेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज की जो पहला क्वेश्चन लेते हैं, जैसे सपोज कर लेते हैं, मैं पूछ दूँ क्वेश्चन नंबर रैंडम लेते हैं 1/3 एंड सपोज कर लेते हैं 1/5 में, है ना। सब इसमें बड़ा नंबर बताइए, बड़ा कौन फ्रैक्शन है वो बताना है ना, कौन सा बड़ा है वो आपको ग्रेट डिफाइन करना है। तो आप क्या करेंगे, इसको सबसे पहले बात तो लॉजिकली करेंगे। आप लोग सोचते हैं कि ये है, ये है ना, तो देखिए इसके दो तरीके होते हैं सॉल्व करने के लिए। तो पहला तरीके हम बताते हैं दोस्तों। पहला तरीका क्या है आपको पहले समझा लेते हैं, फिर उसके बाद हम डिस्कस इसके बारे में भी करते हैं चर्चा, है ना। तो सबसे पहला पॉइंट होता है दोस्तों इसको सॉल्व करने के लिए कि आप इसको डिवाइड कर दीजिएगा। जैसे 1 में 3 से डिवाइड करेंगे तो 3 से डिवाइड करेंगे तो कैसे होगा दोस्तों, तो पॉइंट लगाएंगे, यस, आपका 0 3 3 जा 9, यस, आपका 9 हो जाएगा, आपका बेटा आपका 1 आ जाएगा, फिर आपका 0, फिर आपका 3, या ऐसे आपका नंबर्स चलता रहेगा। कैसे इसका कैलकुलेशन करेंगे 0.3333 and so on. Okay, similarly 1/5 को करेंगे तो 1/5 को जब डिवाइड करते हैं दोस्तों तो इसका एग्जैक्टली वैल्यू आएगा 0.
आपका 5 2 ज़ा 10, यस ये 5 2 ज़ा 10 आपका इसका आंसर हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों, 5 2 ज़ा 10 है ना, क्या होगा दोस्तों, 5 2 ज़ा 10। आप देखिए इसके नीचे ही लिख दीजिएगा 0.2। अब बताइए कौन सा ज़्यादा है, ये वाला कि यह वाली वैल्यू है ना, तो कौन सी वैल्यू है, this is the value 0.3 is greater than 1/5। तो इसके लिए ऐसे आप सॉल्व कर देंगे, इसका ये ग्रेटर बता देंगे। ओके, उम्मीद है आप ऐसे ट्रिक, पहला रूल से होता है दोनों को फ्रैक्शन को डिवाइड कर लीजिए फिर उसके बाद चेक करिए। तो ये सारा हमको लगता है लेंदी होता है या फिर कैसे होता है, तो कोई बात नहीं, आपको जैसा लग दोनों मेथड बता दे रहे हैं, आप सॉल्व करिएगा। ओके, तो चलिए देखते हैं दोस्तों इसको सॉल्व करने के लिए दूसरा मेथड क्या, सेकेंड मेथड है। इसको जब सॉल्व करते हैं सेकेंड मेथड में कैसे यूज करते हैं दोस्तों, सेकेंड मेथड जो होता है आपका एग्जैक्टली इसको सॉल्व करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है भी है। तो सेकेंड मेथड में हम यूज करते हैं जैसे 1/3 एंड 1/5 था। यस, तो सबसे पहले चेक आउट करिए दोस्तों, क्या इनके जो नीचे गिवन वैल्यू है डिनोमिनेटर क्या सेम है कि नहीं। सेम होगा तब यह लॉजिक अप्लाई करेंगे, नहीं है तो जैसे आपको प्लस माइनस करते थे रैंडमली वैसे भी करेंगे। तो आप 3 और 5 का एलसीएम ले लेंगे, देखिए सेम तो नहीं है। यस, जैसे मैं पूछ दूँ रैंडमली क्वेश्चन करूँ 1/2 एंड 5/2 में कौन ग्रेटर है, तो देखिए दोनों का जब आपका न्यूमरेटर सॉरी डिनोमिनेटर सेम होगा बेटा, तो आपको रिप्लाई देने हैं कि जिस नंबर का, जिस न्यूमरेटर का वैल्यू गिवन होगा ग्रेटर में, वही आपका फ्रैक्शन भी गिवन होगा। तो यहाँ पर देखेंगे इसके हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पर क्या है, यह बेटा आपका 1 है, यहाँ पर 5 है, तो कौन ग्रेटर होगा, 5 ग्रेटर होगा, जाहिर सी बात है, लाजमी है। तो 5/2 is greater than 1/2, ऐसे रिप्लाई दे सकते हैं। कब, जब आपका सेम होता है तब दोस्तों। तो अब जब सेम नहीं होगा तो हमको सेम करने होते हैं। यस, तो सेम कैसे करेंगे, आइए इसको सेम करना सीख लेते हैं। तो सेम करने के लिए सबसे सबसे फंडा यही है दोस्तों कि सबसे सस्ता है और सबसे बढ़िया है। तो कैसे करते हैं, आइए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इन दोनों का पहले बात तो एलसीएम लेते हैं। क्या लेते हैं दोस्तों, एलसीएम लेते हैं ना, लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल निकालना सीखेंगे क्योंकि अभी हम चैप्टर भी पढ़ाएंगे। तो इसको कैसे करते हैं, 5 एंड 3 का लेंगे तो 15 आपको लिख लेंगे ये ऐसे। यस, अब 15 लिख लिया गया है। फिर क्या करेंगे दोस्तों, इस डिनोमिनेटर का जो फर्स्ट वाला फ्रैक्शन है इससे इसको डिवाइड करेंगे। कितनी टाइम्स जाता है, तो 3 5 जा 5 टाइम, 3 5 15 होता है ना। अब 5 जो आया है इसके ऊपर में उसके न्यूमरेटर में आप मल्टीप्लाई करेंगे तो 5 1 जा 5 ऐसे राइट डाउन कर लेंगे। कामा है तो कामा लिखा देंगे आप भी। ओके, तो आइए नेक्स्ट करते हैं। अब इस सिमिलरली ऐसे भी करेंगे, 5 का टेबल इसमें डिलीट करेंगे तो 5 3 जा होता है। अब 3 आ गया तो 3 का मल्टीप्लाई उसके न्यूमरेटर में करेंगे तो 3 1 जा 3 लिखेंगे। ओके, अब क्या करने वाले हैं, हमारा आंसर आ गया। अब इसको अलग लिख लीजिएगा, 5/15 3/15। यस, अब क्या बताइए, डिनोमिनेटर सेम हुआ दोस्तों। जब डिनोमिनेटर सेम हो गया तो सस्ता आ गया आंसर। क्या है, जो ग्रेटर होगा न्यूमरेटर वही Fraction is greater. तो 5 तो ज्यादा है इसलिए इसका मुंह इसकी तरफ फाड़ दीजिएगा, लाइए फरसा फाड़ दीजिए फाड़, है ना। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका ग्रेटर हो जाएगा। उम्मीद है आपने दो मेथड सीखा, ग्रेटर निकालने के लिए और स्मॉल निकालने के। छोटा पूछता तो आराम से कर देते हैं ना। एक होता था डिवाइड कर कर, एक होता था एलसीएम मेथड, जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, आगे हम डिस्कस भी करेंगे। ओके, तो आइए अब थोड़े से ऑर्डर के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। ऑर्डर में जैसे चेंज करना होगा दोस्तों, तो ऑर्डर में कैसे वैल्यू लेंगे, तो ऑर्डर वाली बात बता दें तो ऑर्डर में देखिए, ऑर्डर में जैसे हमको चेंज करना होगा तो ऑर्डर देखिए, फ्रैक्शन के ऑर्डर जो होते हैं दोस्तों, फ्रैक्शन के there are two types, इसके दो तरह के ऑर्डर में हम बताते हैं। ऑर्डर का मतलब क्या है, तो आप कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो पता ही नहीं होगा। ऑर्डर का मतलब है अरेंजमेंट, संख्याओं को कैसे व्यवस्थित करते हैं, है ना। It's mean that arrangement. क्या है दोस्तों, अरेंजमेंट। क्या होता है दोस्तों, अरेंजमेंट। जो नंबर्स होता है फ्रैक्शन के फॉर्मेट में उसको कैसे हम अरेंजमेंट करते हैं। तो there are two types, इसके दो मेथड होते हैं। पहला मेथड क्या होता है दोस्तों, पहला मेथड होता है इसका कि इसको चाहे एओ में लिख लो, एक होता है आपका डीओ में लिख लो। डीओ मारने वाला नहीं है, जो मारते हैं परफ्यूम वगैरह, है ना, उस तरह का डीओ नहीं, डिसेंडिंग ऑर्डर की बात किया जा रहा है। एक होता है एओ, एक होता है आपका डीओ। तो डीओ को फुल फॉर्म शॉर्टकट में बोलते हैं दोस्तों डिसेंडिंग ऑर्डर। क्या बोलते हैं, descending order. Yes, descending order, yes. एक होता है आपका AO, AO it's mean that ascending order. आप नोट वन लिखते जाइएगा, इंपॉर्टेंट भी है, असेंडिंग ऑर्डर। ओके, आप देखिए असेंडिंग ऑर्डर को हिंदी में बोलते हैं दोस्तों आरोही क्रम। क्या बोलते हैं दोस्तों, आरोही क्रम, आरोही क्रम बोला जाता है। और आपका डिसेंडिंग को क्या बोलते हैं दोस्तों, अवरोही क्रम बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों, अवरोही क्रम। अवरोही क्रम का मतलब है घटते हुए क्रम, याद कर लीजिएगा, घटते हुए क्या होता है दोस्तों, घटते हुए। और आपका आरोही का मतलब क्या होता है दोस्तों, बढ़ते हुए। ये दोनों बातें आप समझ में आ गए हो तो बताइए, ठीक है सर जी आगे बढ़िए। तो आपको ये ऑर्डर के बारे में डिफाइन किया गया है, there are two type, ascending and descending. Okay, तो उम्मीद है बच्चों आप लोगों ने सीखा कि ऑर्डर को कैसे डिवाइड करते हैं, कितने टाइप्स होते हैं। आइए अब डिफाइन करेंगे कि वास्तव में कैसे क्वेश्चन दिया रहेगा, कैसे हम उनको अरेंजमेंट करेंगे। ओके, तो इसके लिए सीधा सा फंडा एक ही है, आप एक माइंड में याद करिए। क्या याद करिए, रूल्स। रूल नंबर फर्स्ट, सबसे पहला यही है, take zero टेक जीरो कहाँ, न्यूमरेटर में, कहाँ दोस्तों, numerator numerator numerator, it's mean that अंश, अंश में आप क्या करेंगे, जीरो लगा देना है बस। कितना जीरो, एक ही सिंगल जीरो, ये नहीं कि आपको घर तक जीरो लगा दे, है ना, तो ऐसा नहीं करना है ना बच्चों, आपको समझ में, हाँ लगा भी सकते हैं, है ना जी, आपकी मर्जी, जो करने तो करे, कोई दिक्कत नहीं। तो आपको बस एक ही जीरो लगाना, सिंगल जीरो या फिर डबल जीरो भी लगा सकते हैं। जैसे यही रूल्स है, आपको यही रिमेंबर करना, अब आपका आंसर आ गया। यस, तो जैसे देखिए मैं पूछ दूँ क्वेश्चन की अरेंजमेंट मतलब व्यवस्थित करना है फ्रैक्शन, जैसे 1/2 एंड 3/2 सपोज कर लेते हैं, रैंडमली लेते हैं, एंड 5/3, यहाँ पर कुछ दूसरा नंबर लेते हैं, चलिए 3 कर लेते हैं। यस, एक लेते हैं 6/8/3 सपोज कर लेते हैं, ऐसे सपोज 5 कर लेते हैं, यहाँ 5 करेंगे तो और अच्छा, चलिए कोई नहीं तो 8 कर लेते हैं, यस 18 कर लेते हैं, कोई हमारा मन जितना करे। यस, नहीं हमारा मन तो ये नहीं है, हम तो थोड़ा छोटा सा लेना चाह रहे हैं तो छोटा ले लेते हैं अभी, तो 2 बाई सपोज कर लेते हैं 5 हो गया। ओके, अब ये जो फ्रैक्शन में गिवन है वैल्यू, इसको बेटा अरेंजमेंट करना है। चलिए अरेंजमेंट कैसे करना है, इसको दो तरह के अरेंजमेंट करनी है, एक करना है एओ में, एक करना है डीओ में। तो एओ डीओ में करेंगे कैसे, आइए देख लेते हैं कैसे करेंगे। सबसे पहला काम है दोस्तों, सबसे पहला जो न्यूमरेटर में गए वैल्यू गिवन है, आप उसके सामने जीरो लगा दीजिए। सबसे पहला मेथड क्या है दोस्तों, जीरो लगा दीजिए। अब जीरो लगाने के बाद क्या करेंगे, आप डिवाइड करना आसानी हो जाएगा। 3 से जब 10 में डिवाइड करेंगे तो देखिए बच्चों वाला बताते हैं पहले, तो उसके बाद हम आपको ऐसा रैंडमली बताएंगे। तो 3 3 ज़ा 9, कम से कम डेसिमल के 1 डिजिट तक आपको करना है कैलकुलेशन। ओके, तो 3 9 आपका 9 हो जाएगा, फिर आ जाएगा पॉइंट लगाएंगे तो 0 सॉरी 3 आ जाएगा 9 यहाँ पर, फिर सॉरी 1 आएगा, फिर 0 3 3 जा 9, फिर ऐसे आता है 3.333 आएगा। तो इसका एग्जैक्टली आंसर होगा दोस्तों डिवाइड करने पर क्या आएगा, यहाँ पर लिखेंगे 0 पॉइंट है, सॉरी अच्छे से लिखते हैं, इसकी वैल्यू आएगा 0.333 आएगा। ओके, हाँ मतलब 3.33 आएगा, ये इसको इसकी आएगा 3.333 ऐसे एंड सो ऑन। फिर इसको जब डिवाइड करेंगे तो दोस्तों ये आएगा बेटा आपका कितना 15 टाइम्स में आ जाएगा। यस, इसको भी डिवाइड करेंगे तो 3 1 जा 3, यस 1 आएगा, हाँ 3 1 जा 3, 2 होगा, 0 दे देगा क्या 20, तो 3 6 जा 6, 3 6 जा कितना होता है 18 है ना, और आपका ज़्यादा हो जाएगा तो 18 टाइम्स, फिर आपका 2, फिर आपका 3 6 जा, यस 6 6 जा, it's mean the 6 होगा। हम क्या लिख रहे हैं भाई, हमारा दिमाग भी गाने में चला जा रहा है। 6 आएगा, 6.666 ऐसे इसको डिवाइड करेंगे तो 5 4 जा। अब देखिए जो वैल्यू आपने लिखा है दोस्तों, ये जो वैल्यू आपको राइट डाउन लिखा गया है 3.33, 15, 16.6, 4, यही आपको देखकर ही अरेंजमेंट करना है। तो एक पॉइंट बता दे दोस्तों, जब आपसे क्वेश्चन पूछेगा एओ में लिखिएगा, किसमें दोस्तों, तो एओ में जब लिखना होगा बेटा तो सबसे सिंपल तरीके हैं मेरे रसगुल्लो, इसको एओ में लिखने के लिए आप सबसे छोटा संख्या चूज करेंगे। कौन सा दोस्तों, सबसे छोटका वाला लेंगे, सबसे छोटा लेंगे और उससे बढ़ते जाएंगे, प्लस प्लस करते करते बढ़ते हुए जाएंगे। तो इस तरह के जो क्रम होते हैं, इस तरह का जो अरेंजमेंट करते हैं डेटा को, उसको बोलते हैं असेंडिंग ऑर्डर। यस, तो सबसे छोटा कौन है इसमें पहले ढूंढिए, 3.33 की 4 की है, तो कौन होगा दोस्तों, इसके हिसाब से देखेंगे तो अरेंजमेंट आपका हो जाएगा, this is the smallest value, तो 3.33। अब 3.3 वैल्यू क्या है बेटा आपका 10/3। अब 10 नहीं लिखना है, अपने मूल रूप में आ जाना है, ओरिजिनल फॉर्मेट में, तो 1/3 लिखेंगे। तो 1/3 सबसे पहला कामा, फिर उससे बड़ी कौन है 3, मतलब 4 है, 4 की वैल्यू कितना है 2/5। क्या है दोस्तों 2/5। फिर उससे बड़ी कौन है दोस्तों, तो आपका बड़ा है आपका 15, 15 का मतलब क्या है 3/2। यस, इससे कौन ग्रेटर है 5/3। This arrangement it is known as the ascending order. करा इस तरह का जो अरेंजमेंट है ये आपका एओ है, बस हो गया आंसर। यस, जब डीओ में लिखना है तो क्या करेंगे डीओ में दोस्तों, सबसे बड़ा, फिर उसके बाद छोटा, फिर छोटा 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 घर तक मोटा, है ना। तो ऐसे करते जाएंगे तो आपका आ जाएगा। तो आइए उसको भी एक क्वेश्चन लेके डिस्कस कर लेते हैं कैसे करेंगे। जैसे देखिए सपोज कर 2/5 एंड 1/2 एंड 3/2 है ना, एंड सपोज कर लेते हैं रैंडमली क्वेश्चन लेते हैं, एंड 8/2 है। यस, मैं पूछ दूं बच्चों, इसको बताइए डीओ में कैसे लिखेंगे, है ना। इसमें क्वेश्चन पूछता है ग्रेटेस्ट और स्मॉलेस्ट नंबर भी निकालना आप सीख जाएंगे, don't worry. तो सबसे पहला काम क्या करेंगे दोस्तों, जीरो लगा देंगे, तो जीरो अपने लगा दीजिएगा, 0 0 0 0। वैसे जीरो नहीं लगाएंगे तभी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, फिलहाल में कर दीजिएगा। जीरो लगाएंगे 5 4 जा मतलब 4 आ जाएगा, 4 2 5 जा 5 आ जाएगा। इसकी वैल्यू कितना आएगा दोस्तों 15 हो जाएगा। इसकी वैल्यू कितना होगा आपको पता हो गया 40, है ना। अब बताइए किसकी वैल्यू सबसे ज्यादा है, जिसकी वैल्यू ज्यादा वो फ्रैक्शन ज्यादा। कौन सा ज्यादा है दोस्तों, तो ज्यादा है आपका 40, 40 ज्यादा है तो 8/2 is greater fraction. क्या है दोस्तों, सबसे ज्यादा ग्रेटर वैल्यू आपका 8/2। स्मॉल कौन सा है दोस्तों, तो 4 4, it's mean that 2/5। 2/5 का मतलब 2/5 आपका ये छोटा है। देखिए छोटा बड़ा पहले निकाल लीजिएगा, ये छोटा ये बड़ा, सबसे पहला काम।
अब हमसे पूछा है डीओ में अरेंजमेंट करने के लिए, तो डीओ का कर दीजिए ना, परफ्यूम वाला डीओ नहीं बच्चों, ये वाला do, descending order. तो डिसेंडिंग ऑर्डर में क्या करेंगे, सबसे बड़ा चूज करेंगे। बड़ी वाली कौन वैल्यू है 8/2, तो 8/2। फिर उससे छोटा कौन है, उससे छोटा 15, 15 it's mean that 3/2, zero वाला नहीं लेना है, ओरिजिनल वाला वैल्यू 3/2। फिर उससे छोटा कौन है आपका, छोटा छोटा है 1/2, फिर इससे आपका 2/5। ये जो अरेंजमेंट था दोस्तों, इस अरेंजमेंट को बोलते हैं डिसेंडिंग ऑर्डर। उम्मीद है आप लोगों ने फ्रैक्शन का छोटा बड़ा निकालना सीख गए हैं। ऐसे ही वीडियो पाने के लिए दोस्तों हमारे क्लासेस ALPINE CLASSES के नेम से जो है लोगो देखकर प्ले स्टोर से इसको मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर लीजिएगा, है ना। और लाइक कर कर कमेंट कर कीजिएगा कि दोस्तों और इंटरेस्टिंग वीडियो लाइए और मैथमेटिक्स में रुझान बढ़े, तो आपको मैथमेटिक्स एकदम अच्छा लगने लगेगा। बस हमारे साथ जुड़कर आप स्टडी कीजिएगा। ओके दोस्तों, तो चलिए, जैसा कि हम लोगों का मोटो भी है, your patience is your power. Thank you very much.